Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 9 सितंबर 2021 और देख लेते हैं Indian Express के editorial और Idea पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट आर्टिकल जो हम देखेंगे that is the challenges the challenge of flexibility. अभी जो न्यू Education पॉलिसी आई है 2020 में, जिसको हम बोल रहे हैं नेशनल Education पॉलिसी, उसमें एक तो एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट और multiple entry and exit options के बारे में बातचीत की जा रही है। बट राइटर्स यहाँ पर उस पर क्वेश्चन उठा रहे हैं कि थ्योरेटिकली तो ये बड़ा ऑप्शन शानदार लग रहा है, बट प्रैक्टिकली जब बात आएगी तो बहुत मुश्किलें आएंगी, जानेंगे क्या चैलेंजेस हो सकते हैं। दूसरा जो आर्टिकल देखेंगे that is about the future of food. अभी यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल उनके द्वारा देखो एक फूड सिस्टम समिट है वो कन्वीन की जाएगी, जिसमें ये फोकस रहेगा कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को कैसे हम अचीव कर सकते हैं, जिसमें जीरो हंगर और नरिशमेंट को, जो माल नरिशमेंट उसको पूरा ख़त्म किया जा सके। जानेंगे क्या क्या सजेशन है राइटर के यहाँ पे। इसके अलावा एक आर्टिकल और देखेंगे that is about ease of doing administration, कि जिस तरीके से आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स के लिए अलग से कैडर्स फिक्स कर दिए जाते हैं, फिर उसके बाद में अगर इंडिविजुअल कोई भी मान लो कि आईपीएस ऑफिसर है वैसे तो, पर उसके पास में अच्छी खासी स्किल्स हैं, अच्छी खासी लर्निंग्स हैं और वो सूटेबल है कोई पर्टिकुलर ऐसी पोस्ट जिसके लिए आपने कैडर फिक्स कर रखा है आईएएस ऑफिसर्स का, तो बोलो वहाँ पर अगर उसको अपॉइंट कर दिया जाए तो आपको उसकी स्किल्स के कितने फ़ायदे मिल सकते हैं, एक बार इमेजिन करो, राइट। तो इसी चीज़ को यहाँ पर कहा जा रहा है कि ये जो कैडर सिस्टम है इसको एक बार रिव्यू करने की ज़रूरत है। जानेंगे इस मुद्दे को पूरा, तो चलिए देखते हैं जितने भी आर्टिकल्स हैं इनको डिटेल में। अब फर्स्ट है ईज ऑफ डूइंग एडमिनिस्ट्रेशन। इस आर्टिकल को देखा लिख, देखो लिखा हुआ है आ, मुथा अशोक जैन के द्वारा, ये ऑलरेडी सर्विंग ऑफिसर हैं, इनको द्वारा ये कहा जाता है कि हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा अभी एक ऑर्डर डिक्लेयर किया गया जिसमें एक आईपीएस ऑफिसर है उनको अपॉइंट किया जाएगा प्रिंसिपल सेक्रेटरी इन ट्रांसपोर्ट, ठीक है, जो कि एक आईएएस कैडर का पोस्ट है। मतलब एक आईएएस ऑफिसर को आई आईपीएस ऑफिसर को आईएएस की पोस्ट पे अपॉइंट किया जा रहा है। इसमें आप देख सकते हो इस चीज़ को रोकने की कोशिश की होम डिपार्टमेंट के द्वारा स्टेट गवर्नमेंट में ही कि आप इस तरीके से किस कैसे आप एक कैडर के पोस्ट में दूसरे कैडर के इंडिविजुअल को कैसे ला सकते हो। तो यहाँ पर राइटर इसी बात पर सवाल उठाता है कि हमारे यहाँ पर एक ऐसा सिस्टम है जहाँ पर सेंटर हो या स्टेट्स हो, यहाँ पर सर्टेन सर्विसेज हैं वो कैडर पोस्ट पे फिक्स कर दी जाती है। फॉर एग्जांपल कलेक्टर की पोस्ट हमेशा एक आईएएस के पास जाती है, एक एसपी की पोस्ट हमेशा आईपीएस के पास में जाती है। सिमिलरली स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो जो चीफ सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी जो कि chief secretary of chief minister होता है उसको आप देख सकते हो वो एक आईएएस ऑफिसर होता है, जबकि अगर एक डीजीपी की बात करें director director general of police, वो एक आईपीएस ऑफिसर होता है। तो ये कैडर हमने फिक्स कर रखा है और एक तरीके से जितने भी काम करने के तरीके हैं, अपॉइंटमेंट्स के तरीके हैं, बोले इससे हमें हमारे कंट्री ने बहुत हद तक कुछ बहुत हद तक अचीवमेंट अचीवमेंट्स भी किए हैं।
पर अगर हम यहाँ पर इसी सिस्टम को कंटिन्यू करते हैं तो एक एक्सक्लूसिव कैडर पोस्ट सिस्टम तैयार हो जाता है। That means exclusionary manner में आप यहाँ पर काम करना शुरू कर देते हो, जो कि फिर हो सकता है कि आने वाले टाइम पर कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर दे। जैसे कि यहाँ पर हमने देखा कि कलेक्टर की पोस्ट पे आईएएस को आपने अपॉइंट किया। चलिए ठीक है कि आपने ट्रेनिंग आईएएस ऑफिसर को ट्रेनिंग जिस तरीके की दी है वो एक कलेक्टर की पोस्ट के लिए एकदम बिल्कुल एलिजिबल हो जाता है। बट यहीं पर इन लोअर लेवल के जो ऑफिसर्स हैं उनसे अगर हायर लेवल के ऑफिसर्स की बात करें, फॉर एग्जांपल कोई सेक्रेटरी के तौर पे अपॉइंट किसी आईएएस ऑफिसर को किया जाता है, that means आप बिल्कुल सेंटर में लेके जाते हो या फिर आप पॉलिसी मेकिंग की बात करते हो वहाँ पर, तो अगर वहाँ पर एक आईएएस ऑफिसर के कैडर के लिए आईएएस ऑफिसर की बजाय एक आईपीएस ऑफिसर अच्छी खासी एलिजिबिलिटी रखता है और स्किल्स है उनके पास में, अगर आप उनको अपॉइंट नहीं करते हो तो फिर वो चीज़ क्या हो जाती है कि आप एक एलिजिबल इंडिविजुअल को उसके पोटेंशियल से दूर रख देते हो। तो ऐसे में बोला हायर सिस्टम है ना हमारे एडमिनिस्ट्रेशन में, हायर लेवल के ऊपर हम इन आईएएस आईपीएस ऑफिसर का जो कैडर है इसको डाइल्यूट कर सकते हैं और वहाँ पर अपॉइंटमेंट की जाए एलिजिबिलिटी के बेसिस पे। जैसे रिसेंटली आपको पता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लेटरल एंट्री का प्रोविज़न स्टार्ट किया था। उसमें क्या था कि जॉइंट सेक्रेटरी लेवल के ऊपर जो भी इंडिविजुअल जिन्होंने जॉइंट सेक्रेटरी लेवल के ऊपर ये अपॉइंटमेंट्स होनी थी, इसमें क्या देखा गया था कि जो भी इंडिविजुअल कॉरपोरेट सेक्टर में अच्छा परफॉर्म कर रहा है, उनको अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, उनका यूपीएससी इंटरव्यू लेगी और उसके इंटरव्यू के बेसिस पे फिर उनको अपॉइंट कर दिया जाएगा जॉइंट सेक्रेटरी लेवल पे। तो ये टॉप लेवल का काम हो गया, राइट, जहाँ पे आप मिनिस्ट्रीज में डीलिंग करोगे। तो वहाँ पर जब आप लेटरल एंट्री के बेसिस पे आप अपॉइंटमेंट्स दे सकते हो तो आप यहाँ पे कैडर की रिजिडिटी को क्यों नहीं फ्लेक्सिबल बना देते। इससे क्या होगा कि एक आईपीएस ऑफिसर के पास में अगर स्किल्स हैं कि जी वो फाइनेंस डिपार्टमेंट के अंदर कुछ अच्छा खासा काम कर सकता है, उसने खुद ने अपनी स्किल्स डेवलप की है, तो उस इंडिविजुअल को आप आईएएस की पोस्ट पे क्यों नहीं अपॉइंट करते अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट में किसी मिनिस्टीरियल लेवल के ऊपर कोई डीलिंग करने की बात आए तो। तो यहाँ पर ये जो एक्सक्लूजनरी बिहेवियर है इसको हमें करेक्ट करने की ज़रूरत है। देखो सुप्रीम कोर्ट का एक रीसेंट केस भी है जिसमें CAPF officer and IAS officer, IPS officer, इनके बीच के बीच के केस की बात भी आई थी कि यहाँ पर भी हमें फ्लेक्सिबिलिटी लाने की ज़रूरत है। तो देखो इसके बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं अगर एक्सक्लूजनरी प्रैक्टिसेस इसी तरीके से चलती रही। इसका एक तो नंबर कारण क्या होता है, बहुत सारे इसके रेपरकशंस या फिर फार फार रीचिंग कॉन्सिक्वेंसेज हमें देखने को मिल सकते हैं। इसमें सबसे पहली चीज़ तो क्या है कि एक ग्लास सीलिंग का काम करता है ये, ठीक है। एक्सक्लूजनरी प्रैक्टिस जो होती है ये ग्लास सीलिंग का काम करती है कि एक इंडिविजुअल के पास में स्किल सेट अवेलेबल है और उस इंडिविजुअल मेंबर को अगर आप उस स्किल सेट के बेसिस पे कोई आ, कहते हैं ना कि उस उनके पोटेंशियल के अकॉर्डिंग उनको अगर जॉब्स नहीं मिलती है या फिर प्रमोशन के टाइम पे अपॉइंटमेंट नहीं मिलती है, तो फिर बाद में वो एक डीमोटिवेटर का काम भी करता है। तो एक तो ग्लास सीलिंग जो है उसकी वजह से प्रॉब्लम आती है, वो डीमोटिवेशन का कारण बन जाती है।
दूसरा ये कि आप मान सकते हो कि पर्टिकुलर सर्विस के अंदर जो लोग भी काम करते हैं तो उनको आप ट्रेनिंग भी इसी तरीके से देते हो कि उनको पर्टिकुलर पोस्ट के ऊपर अपॉइंट किया जा सके। जैसे कि पुलिस अकेडमी में जो ट्रेनिंग मिलती है वो इसीलिए मिलती है कि उनको पुलिस के काम दिए जा सकें। पर यहाँ पर बात यह है कि जब हम एक ऑप्टिमल चॉइस की तरफ जाना चाहें, ऑप्टिमल का मतलब होता है कि आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिले किसी भी इंडिविजुअल को पर्टिकुलर पोस्ट पे अपॉइंट करने के बाद में, तो ऑप्टिमल चॉइस की तरफ जगह जब हम जाने की कोशिश करें तो वहाँ पर यह देखना चाहिए कि फुल नॉलेज को हम एक तरीके से चेक करें। और अब जब फुल नॉलेज को चेक करेंगे तब हमें फील होगा कि कुछ ऐसे इंडिविजुअल्स हैं जो कि है तो आईपीएस ऑफिसर्स, पर उनकी अपॉइंटमेंट अगर आईएएस लेवल पे हो जाए या कोई आईआरएस लेवल पे हो जाए तो उनका बेनिफिट मिल सकता है हमें, ठीक है। तो ये देखो नेशनल पर्सपेक्टिव में अच्छी बात हो सकती है। तीसरा जो सजेशन पॉइंट है कि हमें क्यों इस एक्सक्लूजनरी बिहेवियर को हटाना चाहिए, इसमें देखो कि जो एक स्ट्रेंज एनामली आती है जिसमें क्लैरिटी नहीं आती कि जो बैचमेट्स हैं जिन्होंने सेम एग्ज़ाम पास की है, जैसे हम देखते हैं आईएएस की जो हम एग्ज़ाम इंडियन सिविल सर्विसेज की एग्ज़ाम हम पास करते हैं, यूपीएससी की एग्ज़ाम, फिर उसके बाद में जब उनकी प्रमोशन की बात आती है तो एक कैडर वाले को तो प्रमोशन जल्दी मिलता है जबकि दूसरे वाले को कम प्रमोशन मिलता है, स्पीड से नहीं मिलता है। तो बोले ये चीज़ जो होती है ना, वहाँ पर हमें थोड़ा सा क्लैरिटी लाने की ज़रूरत है, एक कॉम्पिटेंसी देखने की ज़रूरत है कि कौन अच्छा परफॉर्म कर रहा है, उसको अच्छे से परफॉर्मेंस, उसको प्रमोशन जल्दी मिले। इससे क्या हो जाएगा कि ये हार्ट बर्न जो होता है ना अचानक से, मतलब वही बात है कि सेम बैच के दो इंडिविजुअल, एक ने आईपीएस कैडर ले लिया, एक ने आईएएस कैडर ले लिया। अब आईएएस वाले का प्रमोशन जो है वो थोड़ा कम स्पीड से हो रहा है और आईपीएस वाले का स्पीड जल्दी का जल्दी से प्रमोशन होता है, तो ऐसे में फिर यहाँ पर थोड़ा सा इशू आ जाता है। या फिर जस्ट उलट भी कर सकते हो कि आईएएस वाला है उसको जल्दी से प्रमोशन मिल गया बट आईपीएस वाले को नहीं मिलता है, तो उसकी वजह से भी देखो लॉसेस होते हैं। अल्टीमेटली जो लॉस है वो किसको फेस करना पड़ता है, नेशन को। चौथा जो पॉइंट है that is about कि आप गवर्नमेंट को जो ये प्रिवेंशन का एक मेथड चला रखा है कि ये अपने आप में ऑप्टिमलिटी, मतलब आप यूटिलिटी जो टैलेंट की होनी चाहिए ना वो नहीं हो पाती है। कि एक आईपीएस ऑफिसर के पास में अच्छी खासी कंपैटिबिलिटी है, बहुत नॉलेज है, उसका बैकग्राउंड भी कुछ ऐसा ही है और वो बंदा जो है वो कुछ और सर्विसेज में सर्व करना चाहता है और वहाँ पर उसको पोटेंशियल की यूटिलिटी की बात आए तब वहाँ पर यह कह दिया जाए कि भाई कैडर ही आपका दूसरा है तो आपको यहाँ पर अलॉट नहीं किया जा सकता, तो वहाँ पर आप टैलेंट को मिस कर रहे हो। बजाय इसके गवर्नमेंट किस बात पे करती है कि आप प्राइवेट सेक्टर से जो लेटरल एंट्री वाला मैंने एग्जांपल दिया था, बोले उसके ऊपर आप फिर फोकस करना शुरू कर देते हो। तो बोले इन चीज़ों को हमें थोड़ा करेक्ट करने की ज़रूरत है, तभी ईज ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन हम यहाँ पर ला पाएंगे ला पाएंगे। फिर फाइनली राइटर ये बोलना चाह रहे हैं कि आप देखो जो सर्विसेज टॉप हैवी हैवी है, that means जो टॉप लेवल की सेक्रेटरी लेवल की या जॉइंट सेक्रेटरी लेवल की पोस्ट है, वहाँ पर आप लेटरल मूवमेंट को मिस मत होने दो। इसका मतलब ये हो गया कि जो कोर फंक्शंस हैं वो तो देखो हर एक सर्विस में इंडिविजुअल अपने ट्रेनिंग के टाइम पे सीख लेता है, पर कोर फंक्शन के साथ साथ में भी तो उनके साथ उनके अंदर बहुत कुछ सीखने को मिलता है, आप उसको मत मिस होने दो, ठीक है। तो उनको प्रमोशन दो पीरियोडिक बेसिस पे, और वो प्रमोशन जो है वो कोर एरिया में कंपेटेबिलिटी भी होनी चाहिए, और साथ में अगर कोई उनकी खुद की पर्सनल, आप कह सकते हो कि उन्होंने खुद ने अपनी खुद की लर्निंग के बेसिस पे कुछ डेवलप किया है तो उनको वहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए। इसके अलावा देखो ये बात सही है कि कोर रोल एक इंडिविजुअल अपनी ट्रेनिंग के टाइम पे गेन करता है। जैसे कि कस्टम ऑफिसर है, ठीक है, उनको आप देख सकते हो कि वो इनकम टैक्स मतलब किस तरीके से वो अपनी ट्रेनिंग लेते हैं। उनकी ट्रेनिंग जो है वो पुलिस या फिर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से रिलेटेड जो इंडिविजुअल ऑफिसर्स हैं उनकी ट्रेनिंग से बिल्कुल डिफरेंट होता है। पर एक इंडिविजुअल अपने लेवल पे भी तो कुछ और फंक्शनल कैपेसिटीज़ डेवलप करता है ना, अपनी खुद की स्किल्स एनहेंस करता रहता है। तो ये सिस्टम ऑफ कैडर है ना, कैडर सिस्टम क्या करता है कि वो अपनी खुद की फुल पोटेंशियल को एक्सप्रेस नहीं कर पाता है, क्योंकि एक बैरियर का काम करता है जो यहाँ पर कैडर डिवीज़न हम देख पा रहे हैं अभी, अब जो बात हम कर रहे हैं। और नॉर्मली आप देखोगे जब आप खुद एक ऑफिसर बन जाओगे तो इसमें क्या हो जाता है कि जब एक ऑफिसर के बाद में पास में जो स्किल अवेलेबल है उन स्किल्स को उन्होंने अपने हिसाब से अपनी खुद की प्रैक्टिसेस के बेसिस पे लर्न किया है, अगर उस बेसिस पे उनको अगर अपॉर्चुनिटी मिल जाए कि जी एक आई एक कस्टम ऑफिसर ने इनकम टैक्स की बहुत ज़्यादा स्टडीज़ की हैं, बहुत ज़्यादा नॉलेज उन्होंने गेन किया है और उनको इंटरेस्ट भी है और उन्होंने ग्रेजुएशन भी मान लो कि उसी तरीके से कुछ किया था, तो उनको अगर कस्टम से हटा करके इनकम टैक्स में अगर डाल दिया जाए तो कितना बेनिफिट हो सकता है। तो ऐसे में क्या होगा कि एक फ्लूइडिटी एक इंडिविजुअल जो अपने कैरेक्टर में रखता है कि हाँ जी मेरे पास में अभी ये है, मैं मल्टी स्किल डेवलप करना चाहता हूँ अपने अंदर। दूसरा जो निम्बलनेस, दैट मीन्स कि एक इंडिविजुअल अपने अंदर जो एक एबिलिटी चपलता है, एक स्पीड से क्विकली स्किल डेवलप करने की जो आदत है, वो चीज़, उन चीज़ों को मारना सही बात नहीं है। देखो वर्ल्ड बहुत स्पीड से चेंज हो रहा है और इन्हीं रियलिटीज़ को लर्न करते हुए एक इंडिविजुअल कुछ ना कुछ का मतलब अपनी लर्निंग प्रोसेस को कंटिन्यू करता है और अपने आप को एम्पावर करता है, या फिर कह सकते हो कि अपनी जो स्किल सेट है उसको डाइवर्सिफाई करता चला जाता है। तो ऐसे में लीगल चैलेंजेस बहुत सारे आ जाते हैं। अगर एक आईपीएस ऑफिसर को यहाँ पर आपने आईएएस की पोस्ट पर अपॉइंट कर दिया हरियाणा में, तो बोले इस तरीके के चैलेंजेस को हमें करेक्ट करने की ज़रूरत है। तो देखो इस कॉन्सेप्ट को जिसमें कैडर पोस्ट की हम बात कर रहे हैं, तो इसमें इसको हमें थोड़ा सा एग्जामिन करने की ज़रूरत है कि हमारे देश के लिए क्या फ़ायदेमंद हो सकता है। क्योंकि आप देख सकते हो कि अभी ये जो ट्रेनिंग होती है आईएएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर या जो भी गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं, ये बेसिकली हैं कौन, ये काम किस बेसिस पे कर रहे हैं? पब्लिक के हार्ड अर्न मनी के बेसिस के ऊपर जो टैक्स पे किया हुआ है उसके ऊपर इनकी लर्निंग होती है। तो आप ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, जिसको हम एचआरएम प्रैक्टिस भी बोलते हैं, यहाँ पर हमें कुछ ऐसे ऑप्शंस को अवेल करना होगा जहाँ पर यूनिवर्स ऑफ अवेलेबल चॉइस की तरफ जाना होगा। That means आप देखो कि एक तो आपके पास में यूनिवर्स ऑफ अवेलेबल चॉइस, बहुत सारी चॉइसेस आपके पास में अवेलेबल है, और एक तरफ आप उसको थोड़ा सा रिड्यूस करते हो ब्रॉडर प्रोस्पेक्ट, प्रोस्पेक्ट को और जाकर के केवल और केवल कैडर बेसिस पे अलॉटमेंट करना शुरू कर देते हो, तो वो फिर बाद में आपके पास में चॉइसेस कम हो जाती हैं। तो देखो ज़रूरत क्या है कि जो स्पेशलाइज्ड काम है तो उनको तो देखो डिपार्टमेंट के ट्रेनिंग के बेसिस पे उनको अपॉइंट कर दो, जैसे कि बॉटम लेवल पे एडमिनिस्ट्रेशन हो या मिडिल लेवल पे एडमिनिस्ट्रेशन हो। पर जब बात आ जाए हायर लेवल की या इन बॉटम और मिडिल एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल से ऊपर की बात करें, जैसे ये अब पिरामिड बना बनाए तो बॉटम के ऊपर आपको ज़्यादा नंबर्स में मिलेंगे जो कि हमें एक्सपर्टाइज चाहिए होती है वहाँ पर। तो चलो ठीक है कि आईएएस की जगह आई आईएएस को अपॉइंट कर दो, आईपीएस की जगह आईपीएस। और मिडिल में भी आप देख सकते हो कि जो कमिश्नर लेवल की जो पोस्ट है वहाँ तक आप स्पेशलाइजेशन को ले सकते हो। पर जब टॉप लेवल की बात है, secretary, joint secretary, chief secretary है ना, या फिर कैबिनेट सेक्रेटरी, तो बोलो वहाँ पर आप एक तो कैडर की जो ये सिचुएशन है इसको न्यूट्रलाइज कर सकते हो, या फिर आप ये कर सकते हो कि कुछ ऐसे कैडर्स फिक्स कर दो, मल्टीपल सर्विसेज को आप अवेल करा दो कि जी कम से कम ये लोग तो पर्टिकुलर इन पोस्ट के लिए एलिजिबल है। जैसे मान लो कि कैबिनेट सेक्रेटरी की बात आए तो वहाँ पर बोलो कि आईपीएस, आई, आईएफएस इनको, या फिर आईआरएस या फिर आईपीएस, आईएएस, इनको आप फिक्स कर दो कि हाँ ये पोस्ट में जो लोग भी काम कर रहे हैं वो सब लोग इस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए एलिजिबल है। That means या तो आप पोस्ट कैडर को न्यूट्रल कर दो या मल्टीपल सर्विसेज को आप रेलेवेंट क्लियर कर दो कि हाँ जी किसी भी पोस्ट के लिए ये, ये लोग एलिजिबल हैं। इससे क्या हो जाएगा, आपके पास में टैलेंट पूल है वो बहुत ज़्यादा वाइड मैनर में अवेलेबल हो पाएगा। इसके लिए देखो जो ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया है वो कुछ है, ऐसा होना चाहिए कि जो नॉलेज डोमेन है उसमें एक्सपर्टाइज हो और सिलेक्शन प्रोसेस है वो भी एक मीनिंगफुल मैनर में कंडक्ट हो। तो इन दोनों मॉडल्स पे कौन सा, एक तो मॉडल हो गया आपका कैडर न्यूट्रल और एक हो गया मल्टीपल सर्विस वाला। बोलो इस ऑप्शन पे इन दोनों में से किसी एक पे काम किया जा सकता है अगर हाई लेवल की बात की जाए तो। कॉन्सेप्ट है यहाँ पर कैडर पोस्ट का। ये देखो एक एग्जाम्पल है कुछ पुराने टाइम का जो आइडियाज़ हैं उसके बेसिस पे, और ये केवल और केवल एक बैरियर का काम कर रहे हैं। अभी ज़रूरत क्या है कि हमें कंपटीशन को प्रमोट करने की ज़रूरत है, एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसीज लाने की ज़रूरत है। इससे क्या होगा, हम ज़्यादा से ज़्यादा जो पोटेंशियल, जो टैलेंट हमारे पास में अवेलेबल है उसको हम यूटिलाइज़ कर पाएंगे। इसके लिए ये बहुत सही टाइम है कि क्यों ना हम ये लिमिटेड कॉन्सेप्ट है जिसमें हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव डॉगमाज में हम फंसे पड़े हैं कि हाँ बिल्कुल कि जिसकी ट्रेनिंग एडमिनिस्ट्रेशन में हुई है उसी को आईएएस की पोस्ट दी जाएगी। पर आपको लगे कि भाई किसी के पास में अच्छा खासा नॉलेज है और वो बंदा एक्सपर्टाइज भी रखता है तो उसको फिर हायर लेवल की जो पोस्ट है वहाँ पर तो कम से कम हम इंटर सर्विसेज पोस्टिंग दे सकते हैं।
जैसे कि हम बात करते हैं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की, उसी तरीके से ईज ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ भी हमें बढ़ने की ज़रूरत है। ठीक है, तब जा कर के हम ऑप्टिमली हार्नेस कर पाएंगे जो हमारे पास में टैलेंट पूल अवेलेबल है। फ़र्क इतना सा ही है कि वो आईएएस है कि आईपीएस है कि आईएफएस है, कोई और पोस्ट में वो अवेलेबल है, बट आपको लगे कि हाँ जी वाकई में वो एलिजिबल है कोई एक हायर लेवल की पोस्ट के ऊपर अपॉइंट होने के, तो उसको डेफिनेटली अपॉइंट करो। फिर ये मत देखो कि कौन सी सर्विस से वो बिलोंग करता है। ठीक है, तो ये पूरा मुद्दा है जिसमें कुछ इनोवेटिव मैनर में इन्होंने बताने की कोशिश की है। ये खुद एक सर्विंग ऑफिसर हैं, ठीक है, व्यूज़ आर पर्सनल, इनके पर्सनल व्यूज़ हैं। कभी आपसे पूछे कि हाँ भाई एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज को हम कैसे एफिशिएंट बना सकें, तो उसके लिए आप ये सजेशंस दे सकते हो। आगे चलते हैं। Next article, the future of food. This article is written by S Mahendra Dev. देखो अभी इसी महीने की बात है, अभी United Nation security secretary general वो फूड सिस्टम समिट कन्वेन करने वाले हैं, जिसमें मेन फोकस रहेगा कि ग्लोबल फूड सिस्टम है ना उसको ट्रांसफॉर्म किया जा सके, जिससे कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है जो कि 2030 तक अचीव करने हैं, उसमें है हंगर फ्री, फार्मर्स की वेलफेयर इंश्योर करना, मालनरिशमेंट ख़त्म करना, वो सारी चीज़ें हम अचीव करें। तो इसमें पांच एक्शन पे ध्यान दिया जाएगा, वो कौन कौन से आप लिख सकते हो। नंबर वन, जिसमें आप सेफ एंड न्यूट्रिशियस फूड को एक्सेस सभी के लिए इंश्योर करो। दूसरा, सस्टेनेबल कंजम्पशन पैटर्न हो, ऐसा नहीं कि एक दस दिन तो खाना मिल गया और ग्यारहवें दिन की खाने की कोई गारंटी नहीं है, तो सस्टेनेबिलिटी वहाँ पर इंश्योर होनी ज़रूरी है। तीसरा है कि नेचर पॉजिटिव प्रोडक्शन होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप जो कोई भी काम कर रहे हो उसकी वजह से क्लाइमेट चेंज आ रहा है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, ऐसे भी एक्टिविटीज़ को हमें अवॉइड करना है। इसके अलावा इक्विटेबल लाइवलीहुड, ऐसा नहीं कि किसी की अर्निंग में प्रॉब्लम आ रही है, अगर वो अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे खाने को तो फिर कहाँ से वो खाना न्यूट्रिशियस फूड कंज्यूम कर पाएंगे। और पांचवा पॉइंट आ जाता है that is कि हम रेजिलिएंट और वल्नरेबिलिटीज़ को ध्यान में रखते हुए या जो भी शॉक्स आते हैं उन स्ट्रेसेस को, उनको एक कह सकते हैं ना वल्नरेबिलिटी और शॉक्स को ध्यान में रखते हुए रेजिलियंस लेकर के आएँ कि मान लो कहीं पर डिजास्टर आ जाए, कोई फ्लड्स आ जाए, कुछ भी आ जाए, कहीं पर ड्राउट्स आ जाए, तो वहाँ पर हम ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर, ऐसे सिस्टम को क्रिएट करें जो कि उन शॉक से बाहर निकल करके और कंटिन्यूटी बनाए रखें। अगर फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से देखें ना, तो उनका ये कहना है कोई भी फूड सिस्टम होता है उसमें मेन काम ये होता है कि सारे जो एक्टर्स हैं, चाहे वो फिर प्रोड्यूसर हो मतलब प्रोडक्शन हो, चाहे फिर वो प्रोड्यूस मटेरियल को एक साथ इकट्ठा करना एग्रीगेशन का काम हो, या प्रोसेसिंग का काम हो, या डिस्ट्रीब्यूशन का काम हो, कंजम्पशन का काम हो, या डिस्पोजल का काम हो, किस सभी फूड प्रोडक्ट्स का, तो उसमें आप देखो कि आप बहुत सारी चीज़ों को कवर करते हो। मतलब आप देखो कि हर एक स्टेक होल्डर का रोल यहाँ पर आ गया।
ठीक है। इसके अलावा चाहे एग्रीकल्चर हो, चाहे फॉरेस्ट्री हो, चाहे फिशरी हो, ये सब लोग मिलकर के सारे जो एसेट्स हैं या फिर कह सकते हो सारे सेक्टर्स, सारे डिपार्टमेंट्स एक साथ आएँ, या फिर इकोनॉमिक या सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें या natural environment point of view से देखें, इन सबको एक साथ एम्बेडेड मैनर में काम करना होगा। That means food and agriculture organisation के हिसाब से ये है कि फूड सिस्टम का मतलब क्या होता है, इस फूड सिस्टम में ये सारे के सारे की स्टेक होल्डर्स आ जाते हैं। अब देखो ये तो हो गई बात इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स की। अगर इंडिया की बात भी करें तो हमें भी देखो फूड सिस्टम को ट्रांसफॉर्म करने की ज़रूरत है। हमें इंक्लूसिव और सस्टेनेबल मैनर में हमारे फार्म इनकम को भी इंक्रीज करने की ज़रूरत है, तो न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी भी देने की ज़रूरत है। इंक्लूसिव का मतलब हो गया कि सोसाइटी में चाहे रिच हो, चाहे पुअर हो, चाहे लोअर कास्ट हो, चाहे अपर कास्ट हो, चाहे रूरल रीजन हो, चाहे पुअर रीजन हो, हर एक एरिया में फूड सिक्योरिटी इंश्योर हो, number one. Number two, sustainability की आज की अगर जनरेशन अगर पेट भर खाना खाती है तो उनको फिर आने वाली जनरेशन को भी हेल्दी डाइट जो है वो लगातार मिलती रहे। इसके अलावा हम अगर इंक्लूसिव मैनर की बात करें तो एक तरफ जहां पर प्रोड्यूसर है वहीं पर एग्रीगेटर भी आ गया, वहीं पर आप देखोगे कंज्यूमर भी आ गया। इन तीनों की वेलफेयर इंश्योर करो, this will be inclusive, this will be inclusive income, inclusive manner में आप कह सकते हो कि फूड सिस्टम का आप प्रमोट कर रहे हो। सस्टेनेबल मैनर का मतलब हो गया कि आप इस तरीके से एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करो जिससे कि क्लाइमेट को प्रॉब्लम हो, नेचुरल हैजार्ड मिनिमम हो। तो ओवरऑल बात क्या आ गई कि इंडिया को भी अपने फूड सिस्टम को ट्रांसफॉर्म करने की ज़रूरत है जहां पर इंक्लूसिव और सस्टेनेबल मैनर में ग्रोथ हो और हायर फार्म इनकम भी हो और साथ साथ में जो न्यूट्रिशन सिक्योरिटी है वो भी हम प्रोवाइड कर सकें जो भी वल्नरेबल सेक्शंस हैं उन सभी को। तो इस कॉन्टेक्स्ट में देखो ये अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट काम है कि वाकई में हमें फूड सिस्टम को थोड़ा एक बार री एग्जामिन करने की ज़रूरत है। वैसे तो अगर देखा जाए तो इंडिया में सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस अचीव की जा चुकी है ऑलरेडी। अगर हम बात करें एग्रीकल्चर डेवलपमेंट की, एक बार हम देखें हमारा कंट्री जब इंडिपेंडेंट हुआ था तब हम एक फूड डेफिसिट कंट्री हुआ करते थे जो हम इंपोर्ट करते थे बहुत ज़्यादा। उससे हमने ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद में सेल्फ सफिशिएंट कंट्री बनने का एक टैग है वो अचीव कर लिया। पर बात यह है कि एक तरफ जब ग्रीन रेवोल्यूशन के बेसिस में फूड डेफिसिट से हम फूड सेल्फ सफिशिएंट हो गए, पर उसके दूसरे नुकसान भी अगर देखें ना तो वो भी कम नहीं है। जैसे एक तो वाटर लॉगिंग, पंजाब हरियाणा में वहाँ की ज़मीनें हैं बहुत ज़्यादा सलाइन हो चुकी है क्योंकि पानी वहाँ पर बहुत ओवर इरिगेशन की वजह से, वाटर लॉगिंग की वजह से बहुत प्रॉब्लम है। जैसे वेस्टर्न राजस्थान की अगर बात करूँ तो इंदिरा गांधी कैनाल का सिस्टम जब से शुरू हुआ है तो वहाँ पर सेम की प्रॉब्लम आ रही है। अब वहाँ पर क्या होता है, पानी इकट्ठा हो जाता है लीकेज हो हो करके, तो उससे क्या होता है सॉइल क्वालिटी बिगड़ जाती है, सॉइल इरोजन बहुत हो गया, ग्राउंड वाटर डिप्लीशन बहुत ज़्यादा हो गया है। तो ये एक एग्रीकल्चर की अनसस्टेनेबिलिटी को शो करता है।
तो हमें ज़रूरत क्या है कि हमारी जो पॉलिसीज़ हैं उनको हमें रीओरिएंट करने की ज़रूरत है। आज भी अगर नाइनटीन सिक्सटीज़ की जो हमारी टेंडेंसी थी कि हमारे यहाँ पर फूड डेफिसिट है, तो उसी के हिसाब से अगर पॉलिसीज़ आज भी बनाएंगे जब जबकि हम फूड सरप्लस हो चुके हैं, तो फिर बोले वो कैसे सस्टेनेबल मैनर में काम कर पाएंगे। आज प्रोक्योरमेंट और सब्सिडीज़ या फिर वाटर पॉलिसीज़ को देखें तो वो मेनली फोकस किस पे कर रही है, राइस या फिर वीट पे। या फिर आज आप देखो इंडिया में जितना भी इरिगेटेड वाटर है वो seventy to seventy five to eighty percent तो किस में यूज़ होता है, rice, wheat and sugar cane की क्रॉप क्रॉपिंग में। तो आप देखो कि क्यों ना हम हमारी एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को अगर डाइवर्सिफाई कर दें, क्रॉपिंग पैटर्न को हम थोड़ा सा डाइवर्ट करें मिलेट्स की तरफ, पल्सेस की तरफ, ऑयल सीड की तरफ, हॉर्टिकल्चर की तरफ, इससे क्या फ़ायदा हो जाएगा। एक तो ये पानी की जो क्राइसिस है, क्योंकि ये लेस वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स हैं, तो पानी की रिक्वायरमेंट कम से कम होगी और एग्रीकल्चर भी अच्छे से हो पाएगी। इससे क्या होगा कि वाटर डिस्ट्रीब्यूशन की प्रॉब्लम जो है वो सॉर्ट आउट हो पाएगी, सस्टेनेबल मैनर में एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस हो पाएंगी और साथ में क्लाइमेट रेजिलिएंट मैनर में काम हो पाएगा। आज अगर आप देखोगे ना, जितनी भी फार्मिंग एक्टिविटीज़ होती हैं उनसे बहुत ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेस रिलीज होती हैं। अब वो ग्रीन हाउस गैसेस को अगर हमें ट्रैप करना है, रोकना है, देखो होता क्या है, अब जैसे जैसे अभी आने वाला है सीज़न, खरीफ सीज़न के बाद में, रबी की सीज़न के बाद में आपको पता ही है कि जनवरी फरवरी में पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी, यहाँ के फार्मर्स स्टबल बर्निंग कर देते हैं। तो वो चीज़ें आप इतनी ज़्यादा इंटेंसिविटी मतलब इंटेंसिटी के साथ में करते हो जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। अब एक तरफ तो वहाँ पर एनसीआर रीजन में जो स्मॉग का प्रॉब्लम है वो बढ़ जाता है, दूसरा ओवरऑल अगर ग्लोबली देखा जाए तो उसका नुकसान कितना है कि क्लाइमेट चेंज पे कितना ज़्यादा पुश करता है फिर वो। तो हमें ज़रूरत है कि इंडियन एग्रीकल्चर को हमें डाइवर्सिफाई करने की ज़रूरत है, मेनली किस तरफ, जिससे कि हाई वैल्यू प्रोडक्शन हो, किसानों को भी अच्छा खासा रेम्यूनरेशन मिले उनकी जो भी प्रोडक्शन हो रही है उसको, और जो फार्म इनकम है वो बढ़ सके। ये तो हो गया देखो फार्मर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब क्या होगा कि जब आप एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस को डाइवर्सिफाई करोगे तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि जो भी न्यूट्रिशन सेंसिटिविटीज़ को फोकस में रखने की ज़रूरत है, जैसे आज हमारे यहाँ पर पोषण अभियान चल रहा है, ठीक है, या फिर मिड डे मील स्कीम चल रही है, आईसीडीएस स्कीम चल रही है, उन स्कीम्स में अगर डाइवर्सिफाइड मैनर में फूड इंटेक अगर बच्चों को प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है, आंगनबाड़ी जो है आंगनबाड़ी, वहाँ पर औरतों को अच्छा खासा खाना मिलना शुरू हो जाए, उनकी हेल्थ का प्रॉपर ध्यान रखा जाए और उसमें ये डाइवर्सिफाइड मैनर में एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस का सपोर्ट मिलना शुरू हो जाए, तो जो प्रॉब्लम है कितनी सॉर्ट आउट हो सकती है। इससे वुमेन हो या स्मॉल फार्मर्स हो, इनका भी ध्यान रखा जा सकता है, इंक्लूसिव मैनर में इनकी ग्रोथ इंश्योर की जा सकती है, एनवायरमेंटल फ्रेंडली मैनर में एग्रीकल्चर प्रैक्टिस हो जो कि सस्टेनेबल भी बनी रहे। सस्टेनेबल का मतलब होता है कंटिन्यूअस बनी रहे। अच्छा, अब बात आती है स्मॉल फार्मर्स के लिए क्या करें। देखो, इनको स्पेशल सपोर्ट की ज़रूरत है।
चाहे वो इनपुट हो, चाहे वो सीड हो, फर्टिलाइज़र हो, इरिगेशन के लिए पैसा लगाना हो वो हो, या फिर जो उनका प्रोडक्शन हो चुका है, जो भी एग्रीकल्चर क्रॉप प्रोड्यूस हुआ है वो, तो उनके बीच में एक प्रॉपर लिंक स्टैब्लिश हो। इसके लिए टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन किया जा सकता है, इंस्टीट्यूशनल इनोवेशंस का यूज़ किया जा सकता है, और साथ में जो क्रॉप का जो पैटर्न है उसको डाइवर्सिफाई करने में और जो वैल्यू चेन है उसको बेनिफिशियल बनाने में भी हेल्प की जा सकती है, जिससे कि स्मॉल फार्मर्स अपने आप से छोटे छोटे खेतों पर भी अगर खेती करें तो प्रॉब्लम नहीं आए। ठीक है, तो इसके लिए क्या हो सकता है, एक तो फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशंस है, एफ पी ओज, ये देखो बहुत ही अच्छा काम करते हैं। जब छोटे छोटे फार्मर्स है ना एक साथ आ जाते हैं और वो एक साथ मिलकर के अपने प्रोड्यूस के लिए मार्केट में पैसा लगाना शुरू करते हैं कि एक फार्मर है उसके खेत से पाँच क्विंटल गेहूं प्रोड्यूस हुआ और दूसरे फार्मर से पाँच क्विंटल गेहूं हुआ। अब वो दोनों अलग-अलग जा कर के अगर मार्केट में सेल आउट करेंगे तो उनको हो सकता है कि जितनी लागत लगी उतना पैसा ना मिले, पर अगर ये दोनों मिल जाएंगे तो इनके दोनों के मिलाकर के टेन क्विंटल हो जाएगा। अब अगर ये मार्केट में सेल करते हैं अपने प्रोड्यूस को तो वहाँ पर अपनी दोनों मिलकर के अपनी आवाज़ उठाएंगे तो उनकी आवाज़ को तवज्जो मिलेगा, वेटेज मिलेगा, तो वो रेम्यूनरेशन मिलेगा कि नहीं। इसी चीज़ को लिए काम करता है फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें कि इनकी इनपुट प्राइसेस कम हो और आउटपुट जो भी है उसके लिए अच्छा खासा इनको पैसा मिल जाए। इसके अलावा जो आईटीसी कंपनी है उसके द्वारा एक ई चौपाल करके एक प्रोग्राम चलाया जाता है ना, उसमें क्या होता है कि टेक्नोलॉजी के बेसिस पे स्मॉल फार्मर्स को वहाँ पर एनरोल किया जाता है और उनसे उनकी प्रोड्यूस की बोली लगवाई जाती है। तो उससे क्या होता है, स्मॉल फार्मर्स की आवाज़ सुनी जाती है और कॉरपोरेट्स में अगर ये बात सुनी जा रही है, ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि उनके एम्पावरमेंट टेक्नोलॉजी और कॉरपोरेट के बेसिस पे की जा सकती है। विमेन एम्पावरमेंट की बात करें, इसके लिए सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है विमेन कोऑपरेटिव, जिसका नाम है कुदुम्बश्री इन केरला। इस एग्जाम्पल का यूज़ करके ऑल ओवर इंडिया जो विमेन है वो छोटे-छोटे अपने फार्म एरियाज को एक साथ कोलैबोरेट करके और एक बड़े खेत में कन्वर्ट करके साथ में मिलकर के काम कर सकती हैं। और इसका एक और एग्जाम्पल है Amul, Anand milk union limited, जो कि वर्गीस कुरियन उनके आइडिया के बेसिस पे ये काम करना शुरू हुआ था और आज देखो अमूल कितना बड़ा ब्रांड है और ये कोऑपरेटिव सोसाइटी का एग्जाम्पल है, है कि नहीं। तो ऐसे में इस तरीके के इनोवेशंस को हम काम में ले सकते हैं और फूड सिस्टम है ना उसको और ज़्यादा एनहेंस कर सकते हैं। फिर जो दूसरा इशू है that is hunger and malnourishment. ये इंडिया की तरफ देखी जाए ना तो बहुत ग्रेव सिचुएशन निकल के आती है। जैसे कि हम ऑलरेडी डेटा देख चुके हैं, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फोर के हिसाब से देखें, ठीक है, तो उसमें इंडिया में अभी स्टंटिंग की बात करें 2015-16 की, तो उसमें 38% जो बच्चे हैं वो स्टंटेड है पाँच साल से कम उम्र के। इसी तरीके से नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे पांचवें राउंड की अगर बात करें तो अंडर न्यूट्रिशन जो है वो इंडिया में डिक्लाइन नहीं हो रहा है, अंडर न्यूट्रिशन जो वो लगातार बना हुआ है। ये 2019-20 में ये डेटा रिलीज हुआ है।
तो और ये तो हो गई कमज़ोरी की बात। अब ओबेसिटी की और बात कि बच्चों की जो खाने का जो तरीका है वो इतना बुरे तरीके से बिगड़ा हुआ है जिसकी वजह से वो मोटे होते चले जा रहे हैं। तो फूड सिस्टम में जो अप्रोच अभी चल रही है ना, तो इस पर हमें ध्यान देने की ज़रूरत है, चाहे वो अंडर न्यूट्रिशन हो या फिर ओबेसिटी हो। तो हमें एक safe and healthy diversified manner में डाइटरी सिस्टम को प्रमोट करने की ज़रूरत है। इसके लिए सस्टेनेबल फूड सिस्टम की रिक्वायरमेंट है। ईट लैंसेट डाइट के हिसाब से अगर देखें तो उन्होंने रिकमेंडेशन दे रखी है कि एक वाकई में हेल्दी एंड सस्टेनेबल डाइट क्या हो सकती है। पर प्रॉब्लम क्या है कि इंडिया की मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन, ज़्यादातर पॉपुलेशन उस डाइट प्लान को फॉलो ही नहीं कर सकती, क्योंकि उस डाइट प्लान को फॉलो करने में लगभग हर दिन एक बंदे को तीन से पाँच डॉलर खर्च करने पड़ेंगे। बट रियलिटी क्या है हमारे यहाँ पर कि डाइटरी के ऊपर, खाने पीने के ऊपर एक बंदे के ऊपर एक दिन में इंडिया में सिर्फ एक डॉलर ही खर्च होता है। तो ये गैप है बहुत बड़ा, इस गैप को करेक्ट करना ज़रूरी है। ये चीज़ Tata Cornell Institute for Agriculture and Nutrition, इन्होंने भी ये बात बोली, ठीक है। तो ये गैप है ना, ये बहुत ज़्यादा है। फिर आ जाती है बात कि दूसरा, अगर प्रोटीन इंटेक की बात करें, प्रोटीन या फिर दूसरे जो न्यूट्री न्यूट्रिशन रिच डाइट्स की बात करें, जिसमें मीट है, फिश है, पोल्ट्री है, डेयरी है, फ्रूट्स है, इनके कंजम्पशन की बात भी करें तो इंडिया में इतना कुछ खास नहीं होता, क्योंकि एक तरफ आप गाँव में जाओ, वहाँ पर आपको प्रोसेस्ड फूड जैसे कि पोटैटो चिप्स हैं, ये लेज और ये आते हैं ना कुरकुरे और ये बिस्किट्स हैं, ये तो देखो आपको इतना सस्ता मिल जाएगा जिसकी हद नहीं है। पर दूसरी तरफ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल की बात करोगे ना तो वो बहुत महंगा मिलता है। तो यहाँ पर ये जो गैप है ना कि प्रोसेस्ड फूड जो कि वाकई में मोटापे का बहुत बड़ा कारण बन रहा है, और जो माल नरिशमेंट है उसका भी एक बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि आप भी एक बार लेस का एक पैकेट खा लो, कितना आपका एकदम सेटिस्फैक्ट्री फील होता है आपको। और दूसरी तरफ आप अगर फ्रूट खाते हो तो उसमें आपको लगता है कि यार यार पैसे भी ज़्यादा लग रहे हैं और इंटेक कम हो रहा है। तो ऐसे में ये डाइट्स को रिप्लेस करने में जो लगी हुई है ना ये पोटैटो चिप्स और ये प्रोसेस्ड फूड, तो बोला इसको हमें रिप्लेस करने की ज़रूरत है। इसके अलावा एनिमल सोर्स फूड की अगर बात करें, जहाँ हम मीट की अगर बात करें, तो पर कैपिटा कंजम्पशन देखें ना मीट की, वो इंडिया में अभी भी 10 किलोग्राम से कम है, जो कि इंटरनेशनली 60 से 70 किलोग्राम है यूएस और यूरोप की अगर बात करें तो। तो आप देख सकते हो कि कितना ज़्यादा प्रोटीन रिच इंटेक है वो कम है हमारे यहाँ पर। तो फूड सस्टेन सिस्टम जो है वो सस्टेनेबल होना ज़रूरी है। इसके लिए हम ध्यान ये भी दें कि फूड सेक्टर जो है ना वो लगभग लगभग 30% तक ग्रीन हाउस गैसेस को भी एमिट करता है। तो फूड सेक्टर में हम सस्टेनेबिलिटी लेकर के आना चाहते हैं तो देखो क्लाइमेट वाले इशू को भी हमें एड्रेस करके चलना पड़ेगा। नहीं तो एक तरफ तो डाइटरी हैबिट्स को हम करेक्ट करने जा रहे हैं, पर दूसरी तरफ पता पड़ा कि क्लाइमेट को भी हमने बहुत ज़्यादा बिगाड़ दिया, ठीक है। तो ऐसे में होना कैसे चाहिए कि जो प्रोडक्शन है वो या वैल्यू चेन है वो या फिर कंजम्पशन है वो वो हैंड इन हैंड इस तरीके से होनी चाहिए कि जो क्रॉपिंग पैटर्न है that should be climate resilient.
क्योंकि क्लाइमेट चेंज है वो आपको पता है एक रियलिटी बन चुका है। तो इसके लिए क्या करें कि आप जो सब्सिडीज ऑलरेडी वीट, राइस, इनके लिए आप एमएसपी और ये फिक्स कर रहे हो ना, शुगर केन, अरे भाई इनको छोड़ो, सब्सिडीज आप देना शुरू करो, कैश ट्रांसफ़र देना शुरू करो, जिससे कि फार्मर्स जो हैं वो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर की तरफ जाएं, जिसमें वो एग्रीकल्चर डाइवर्सिफिकेशन हो, क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को फॉलो करें और सब्सिडाइज रेट के ऊपर खाना ऐसा प्रोवाइड करो ना जो कि न्यूट्रिशन रिच हो, तब देखो फिर आप काम होता है कि नहीं। तो फूड सिस्टम ऐसा हो कि जहाँ पर आप ये सिस्टम को सस्टेनेबल बना सको। देखो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। कोविड नाइन्टीन ने बहुत सारे कंट्रीज़ के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की कमियों को एक्सपोज किया है, पर्टिकुलरली इंडिया की बात करें। हेल्थ और Education की जो इनइक्वालिटीज़ हैं वो लगातार निकल के आ रही हैं, और हेल्थ और सस्टेनेबिलिटी की अगर बात करें तो उन चीज़ों के अंदर हमें फूड सिस्टम को तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथन करना होगा। और विमेन हेल्थ इंडिकेटर्स की अगर बात करें तो वो तो देखो और भी बुरे परफॉर्म कर रहे हैं, और उसके लिए देखो हमें बेटर न्यूट्रिशन वैल्यूज़ अगर उनको प्रोवाइड करेंगे तो ही वो अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। वैसे तो देखो इंक्लूसिव फूड सिस्टम की अगर बात करें तो वहाँ पर हमें सोशल प्रोटेक्शन प्रोग्राम्स हैं उनके पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। वैसे तो इंडिया में सोशल प्रोटेक्शन प्रोग्राम ऑलरेडी चल रहे हैं, जैसे कि नरेगा की बात कर लो, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की बात करो, न्यूट्रिशन प्रोग्राम जैसे कि पोषण अभियान मैंने बताया, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम है, मिड डे मील प्रोग्राम है। ये क्या है कि ये एक तरफ तो इनकम सपोर्ट भी प्रोवाइड करते हैं कुछ लोगों को, जॉब जो करते हैं उनको, और दूसरी तरफ क्या है न्यूट्रिशन रिच खाना भी प्रोवाइड करते हैं। तो ओवरऑल इनकम, लाइवलीहुड और न्यूट्रिशन, इन तीनों चीज़ों को प्रोटेक्ट करना जरूरी है, कम से कम जो weaker and marginalise and vulnerable section of societies हैं, सोसाइटी हैं उनको। तो PDS सिस्टम को हमें क्या करना चाहिए, अभी आप चावल गेहूं ये दे रहे हो भाई, इनकी जगह पल्सेज और मिलेट्स की बात करो, ऑयल, ऑयल है उसके लिए करो, बायोफोर्टिफाइड सीरियल्स हैं वो देने की कोशिश करो, बेटर न्यूट्रिशन वैल्यू इंश्योर की जा सकती है। फाइनली राइटर ये बोल रहे हैं कि नॉन एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस होती है ना, वो भी देखो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और ये बात कही टी एन श्रीनिवासन ने, एक इकोनॉमिस्ट हैं, उनके द्वारा कि सस्टेनेबल फूड सिस्टम अगर हमें वाकई में अचीव करना है तो इसके लिए हमें non agricultural non food system को भी स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। जैसे कि अगर हम बात करें कि आप एग्रीकल्चर में जितना अभी एक खेत के अंदर जहां पांच आदमी काम कर सकते हैं वहां दस जन एम्प्लॉयड हैं, तो आप क्यों नहीं मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर को और ज़्यादा लेबर इंटेंसिव बनाओ, जिससे कि जो एग्रीकल्चर के ऊपर प्रेशर है उसको कम किया जा सके, एम्प्लॉयमेंट क्रिएट किया जा सके। और आपको पता ही है कि जब लाइवलीहुड अर्न करने की अपॉर्चुनिटीज़ बेटर अवेलेबल होती है तो फिर बाद में पैसा भी कमाया जाता है, खाना भी खरीदा जाता है और अच्छे डाइटरी हैबिट्स भी फॉलो होनी शुरू हो जाती है। ठीक है, आज हमारे यहाँ पर स्मॉल होल्डर्स की बात करो या इनफॉर्मल वर्कर्स की बात करो, इसकी कमी नहीं है। और एग्रीकल्चर वाकई में इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है हमारा सेक्टर कि बहुत कुछ इनको सपोर्ट प्रोवाइड कर सके। तो इसके लिए क्या करें, एमएसएमई को हम सपोर्ट दे सकें, एमएसएमई को स्ट्रेंथन करें रूरल एरियाज़ में। इसके अलावा फूड प्रोसेसिंग कि वहीं पर अनाज पैदा हुआ और वहीं पर उसकी प्रोसेसिंग हो गई, तो आपको वहीं की वहीं पे जॉब क्रिएट होने के ऑप्शन मिल, मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो नॉन एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस हैं वो भी अपने आप में फूड सिस्टम को कॉम्प्लीमेंट करती हैं, सस्टेनेबल बनाती है। तो कंक्लूजन ये है कि ग्लोबल लेवल के ऊपर ऑलरेडी प्रपोजल है कि एक international panel on food on food and nutritional security वो बनाया जाए, जैसे कि आईपीसीसी है ना, इंटर, इंटरनेशनल जो intergovernmental panel on climate change, बोला उसी तरीके से फूड एंड न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी के ऊपर भी आईपीएफएन स्टैब्लिश कर दिया जाए, जो कि इसी तरीके के टारगेट्स के ऊपर काम करें। यूनाइटेड नेशन फूड सिस्टम की जो समिट हो रही है, तो ये ग्रेट अपॉर्चुनिटी है कि सस्टेनेबल गोल्स, डेवलपमेंट गोल्स को हम अचीव करने के लिए काम करें। साइंस और टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा सकता है, ये एक अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट ड्राइवर्स हैं। और इंडिया को तो खुद का एम ऐसा होना चाहिए कि ऐसा फूड सिस्टम हो जहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन लाया जाए, क्योंकि अभी भी हमारी जो फूड पॉलिसी है, एग्रीकल्चरल पॉलिसीज़ है, वो नाइनटीन सिक्सटीज़ के हिसाब से ओरिएंटेड है, जिसमें हम फूड डेफिसिट हुआ करते थे। बट आज क्या फूड डेफिसिट है? जी बिल्कुल भी नहीं। तो ऐसे में हमें इंक्लूसिव और सस्टेनेबल अगर अप्रोच अपनानी है, फार्म इनकम को इम्प्रूव करना है और न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी देनी है, तो ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि इंटरनेशनल लेवल के ऊपर तो I P F N establish कर दिया जाए और इंडिया अपने फूड सिस्टम को रिफॉर्म करे या ट्रांसफॉर्म करे। आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है that is the challenge of flexibility. देखो आर्टिकल लिखा है अशोक ठाकुर और एस एस मंथा, ये दोनों इंडिविजुअल है ना ऑलरेडी हायर Education से रिलेटेड हैं। ये एम एच आर डी के already ministry of human rights human resource development, ठीक है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ Education हो गई, उसके सॉरी सेक्रेटरी रह चुके हैं, और एस एस मंथा जी हैं वो ए आई सी टी के चेयरमैन रह चुके हैं। तो इनका ये कहना है कि अभी एक बार इमेजिन करो कि एक बंदा पंजाब यूनिवर्सिटी से फिजिक्स पढ़ रहा है, टी I F R से मैथमेटिक्स पढ़ रहा है, आई I S C Bengaluru से केमिस्ट्री पढ़ रहा है और आर्यभट्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट से वो पढ़ रहा है क्या, एस्ट्रोनॉमी। अब उस बंदे को आप डिग्री देने की बात करते हो, अब वो डिग्री देने की बात में अगर देखो तो डिग्री कौन सी दी जाएगी, सवाल एक तो ये। दूसरी बात यह आ जाती है कि एक इंडिविजुअल इस कॉम्बिनेशन के सब्जेक्ट्स पढ़ रहा है और दूसरा इंडिविजुअल दूसरे कॉम्बिनेशन के सब्जेक्ट्स पढ़ रहा है, बट इनमें से एस्ट्रोनॉमी और यूँ मान लो फिजिक्स कॉमन है, तो एस्ट्रोफिजिक्स की अगर बात करें वो डिग्री लेना चाह रहा है वो, बट उसने दूसरे जो मैथमेटिक्स है वो मैथमेटिक्स की जगह उसने वो ले लिया मान लो पॉलिटिकल साइंस, और दूसरा कोई और सब्जेक्ट ले लिया। तो ओवरऑल ये बताओ कि आप किस तरीके की डिग्री उनको देना चाहोगे। तो गवर्नमेंट इसी चीज़ को लेकर के सोच रही है कि एक तरीके से मल्टीपल एंट्री मल्टीपल एग्जिट, कि मन में आए तब एग्जिट कर सकता है। मन में का मतलब एक कोर्स कंप्लीट किया, एक साल का, दो साल का, तीन साल का, चार साल का या पाँच साल का, और उसमें बच्चे ने पहली साल का किया तो सर्टिफिकेट कोर्स हो गया, दो साल का हुआ तो उनको एक सर्टिफिकेट दूसरा मिल, डिप्लोमा का मिल जाएगा, तीन का कर लिया तो डिग्री मिल जाएगी, चार साल का कर दिया तो रिसर्च पेपर के साथ साथ में उनका डिग्री का डॉक्यूमेंट, डिग्री मिल जाएगी उनको। तो इसमें मल्टीपल एग्जिट हो गया, मल्टीपल एंट्री कि आप किस सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हो, फिजिक्स को पढ़ना चाहते हो वो आप पढ़ लो, केमिस्ट्री को पढ़ना चाहते हो वो किसी और यूनिवर्सिटी से तो वहाँ से आप पढ़ लो। तो मल्टीपल एंट्री मल्टीपल एग्जिट और साथ में एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट। इसमें क्या होगा कि जो सब्जेक्ट आप, आपने पढ़ लिया, जिसका कोर्स कंप्लीट कर लिया, उसके हिसाब से आपको वेटेज दे दिया जाएगा और उस वेटेज के अकॉर्डिंग ही फिर उस बच्चे को क्या कर दिया जाएगा, डिग्री अलॉट कर दी जाएगी। तो ये आइडिया है बड़ा इनोवेटिव है, बट राइटर यहाँ पे बोलते हैं कि बोले जब थ्योरी की बात आती है तब तो बड़ा अच्छा लगता है ये कि हमारे एजुकेशन सिस्टम को हम डाइवर्सिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये प्रोविजन लॉन्च हुए थे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 जो कि जुलाई 2020 में लॉन्च हुई थी। अब इसमें क्या है कि हम कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारा स्ट्रक्चर्ड, रिजिड और एक्सपेंसिव इंफ्रास्ट्रक्चर या एजुकेशन सिस्टम है उसको थोड़ा सा हल्का बनाया जाए। That means rigidity को फ्लेक्सिबिलिटी में कन्वर्ट करना चाहे, एक्सपेंसिव को चीपनेस में लेकर जाएं और स्ट्रक्चर में जो एक रिजिडिटी है उसको थोड़ा सा चेंज किया जाए। बट पॉइंट ये आ जाता है कि यहाँ पर ये दोनों जो रेगुलेशंस हैं, इन दोनों रेगुलेशन में फ्लेक्सिबिलिटी, कैरिकुलम फ्रेमवर्क इनको चेंज करना, इंटरडिसिप्लिनरी एजुकेशन को सिस्टम को प्रमोट करना और एक एकेडमिक मोबिलिटी दे रहे हो स्टूडेंट को कि एक यूनिवर्सिटी से दूसरी यूनिवर्सिटी में जाके पढ़ सकता है वो, एक यूनिवर्सिटी में कोई एक सब्जेक्ट पढ़ लिया, दूसरे में दूसरा पढ़ लिया, पर दोनों सब्जेक्ट को मिलाकर के ओवरऑल उनको फिर बाद में डिग्री देने की बात की जा रही है। स्टूडेंट्स को आप चॉइस प्रोवाइड कर रहे हो कि हाँ वो अपने हिसाब से अपनी लर्निंग पाथ को डिसाइड कर ले, चाहे डिग्री ले, चाहे डिप्लोमा ले, चाहे सर्टिफिकेशन ले, ये मैं आपको बता चुका हूँ। और उनके पास में मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट का ऑप्शन अवेलेबल है। तो ओवरऑल स्टूडेंट सेंट्रिक लर्निंग की आपने बात कर दी, ये बहुत ही अच्छी बात है और ये गेम चेंजर भी साबित हो सकता है। पर सवाल ये आ जाता है कि जिस तरीके की बातें हमने की है क्या वो इम्प्लीमेंट होने लायक है? क्योंकि एक स्टूडेंट जो कि 15-16 साल का होगा वो ग्रेजुएशन के लिए एंट्री लेने के लिए आएगा तो उसको क्या पता है कि कौन से कोर्स के कॉम्बिनेशन को हमें पढ़ना चाहिए। क्या मुझे फिजिक्स के साथ में पॉलिटिकल साइंस या ज्योग्राफी पढ़नी चाहिए, क्या मुझे फिजिक्स के साथ में केमिस्ट्री या मैथ्स को पढ़ना चाहिए, या फिर फिर मैथ्स और बायोलॉजी पढ़ करके फिर बाद में दोनों में एक्सपर्टाइज होकर के आगे जाना चाहे। तो सवाल ये आ जाता है कि उस स्टूडेंट को क्या इतनी आपके पास में, अ, इतनी क्या नॉलेज होगी। पहली बात तो उस स्टूडेंट की खुद की उस आ, कह सकते हैं ना चॉइस के ऊपर जो उनको आपने अथॉरिटी दे रहे हैं उसके ऊपर डाउट है। देखो यूजीसी इसके लिए काम करती है कि हमारे यहाँ पर जो डिग्री कोर्सेज अभी जो चल रहे हैं उनमें फिक्स कर दिया जाता है कि जी आप जैसे मान लो कि आप बीएससी करना चाहते हो तो बीएससी के लिए आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स या बायोलॉजी इन दोनों में से कोई एक, पीसीएम या पीसीबी से आपने बीएससी कर ली। अब सवाल यह आ जाता है कि यहाँ पर अगर यूजीसी का इस पैटर्न को यूज़ करके आप 50% तो फ्लेक्सिबिलिटी दे दो स्टूडेंट को कि आप अपने हिसाब से 50% सब्जेक्ट अपने हिसाब से ले लो, बाकी 50% जो कैरिकुलम है वो ऑलरेडी फिक्स करके आ जाए, तो इस कॉम्बिनेशन के अंदर भी आपने कितनी ऑटोनॉमी दे दी जो स्टूडेंट सेंट्रिक है।
उस लर्निंग है उसमें भी डाउट आ गया। तो पॉइंट यहाँ पर ये बोल रहे हैं राइटर कि जिस तरीके की रियलिटी है उस रियलिटी में अगर ये एग्जीक्यूशन की बात आएगी तो मुश्किलें पैदा होगी, क्योंकि थ्योरी और प्रैक्टिकल में आपको पता है बहुत ज़्यादा गैप्स होते हैं। इसके लिए एग्जाम्पल बोल रहे हैं कि सेम कॉन्सेप्ट के ऊपर मेटा यूनिवर्सिटी उन्होंने 2012 में काम किया था और यूजीसी के रेगुलेशन के बेसिस पे इसी तरीके से काम किया, बट अल्टीमेटली क्या हुआ, उनको ये सिस्टम बंद करना पड़ा क्योंकि समझ में ही नहीं आया। प्रॉब्लम क्या हुई कि एक यूनिवर्सिटी है मान लो ए, ये मान लो आईआईटी या फिर मान लो कि जेएनयू है, फॉर एग्जांपल जेएनयू, दूसरी है आईआईएससी। इधर से जेएनयू से कुछ कोर्स किया, आईआईएससी से कुछ कोर्स किया, इधर से यहाँ का क्रेडिट सिस्टम तो जो, मतलब जो सब्जेक्ट आपने पढ़ा जेएनयू से उसका क्रेडिट आपको मिल गया कि हाँ जी 25 क्रेडिट इसने कवर कर लिए। आईआईएससी से भाई आपने पढ़ाई की, उधर भी आपने 25 क्रेडिट कवर कर लिए, टोटल मिलाकर के 50 हो गए। पर पता पड़ा कि जब ये 50 क्रेडिट आपके हो चुके हैं, आप तो रेडी हो पढ़ पढ़ा करके, पर पता पड़ा कि जेएनयू का जो हेड है, वाइस चांसलर है, और आईआईएससी का जो वाइस चांसलर है, दोनों के बीच में बनती ही नहीं है। तो ये दोनों यूनिवर्सिटीज़ आपको वहाँ पर फंसा देंगी और आप केवल चक्कर काटते रह जाओगे इंस्टीट्यूशन के। तो ऐसे में तो बच्चों के साथ खिलवाड़ हो जाएगा ना। तो ये जो चीज़ थी ना ईगो वाली, इसकी वजह से ये मेटा यूनिवर्सिटी वाला कॉन्सेप्ट था वो कोलैप्स हो गया। इसके अलावा मल्टीपल एंट्री मल्टीपल एग्जिट के लिए आप जो कुछ भी कर रहे हो, जिसमें कि कंप्लीट डिग्री भी ले सकता है वो अपनी स्पीड से, चाहे वो पाँच साल, दो साल, तीन साल, जितने साल के अंदर भी वो अपने कोर्स को कंप्लीट करना चाहता है कर ले। पर सवाल यह है कि नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क, इसको स्टैब्लिश होने में लगभग एक दशक लग गया था। Idea आया था ये भी नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क, जो कि मोर और लेस इसी सिस्टम पे काम कर रहा था, जिसमें मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट होने थे और वोकेशनल Education की हाँ जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज स्टूडेंट्स कर सकते थे। पर होता क्या है कि बच्चे जो हैं वो अपनी प्रोग्राम को कंप्लीट करने के बाद में जैसे ही बाहर निकलते हैं तो फिर उसके बाद में उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है। और प्रॉब्लम में क्या, वही बात प्रैक्टिकली जो थी वो प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि कोर्सेज उन्होंने किए, अब कोर्स उनका ना तो एक साल मतलब कोई फिक्स डिग्री तो थी नहीं, और उन्होंने अपने हिसाब से अपने खुद के कोर्सेज डिज़ाइन कर लिए और उन्होंने कोर्स कंप्लीट करना शुरू किया। अब होता क्या है कि इसी तरीके से फिर वो प्रोग्राम में अपने हिसाब से काम करते हैं और उस, उनकी जो एम्प्लॉयबिलिटी थी उसके ऊपर क्वेश्चन आने लग गए कि जी आपके पास में एक तरफ तो फिजिक्स पढ़नी है आपने, एक आपने पॉलिटिकल साइंस पढ़ी है, तो आप किस जॉब के लिए एलिजिबल हो, एक बार ज़रा हमें समझाओ। तो वहाँ पर जब आपके पास में जॉब्स ही अवेलेबल नहीं है तो इस तरीके के कोर्सेज क्यों नहीं अवेल कराते आप, क्यों अवेल कराते हो? तो सवाल क्या है कि जो इंडस्ट्री या फिर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ इंडिया में क्रिएट हो रही हैं, उन अपॉर्चुनिटीज़ को या तो आप Education सिस्टम के साथ में अलाइन करो या फिर आप उस सिस्टम को देखते हुए Education सिस्टम को आप तैयार करो। इसके अलावा दिल्ली यूनिवर्सिटी ने एक five year under graduate programme भी शुरू किया था, जिसमें भी सेम यही काम था, ठीक है, कि बच्चा अपने हिसाब से पढ़े और पढ़ाई करके जब डिग्री उसकी कंप्लीट हो जाए तो वो आगे जा कर के आ, मतलब मल्टीपल एग्जिट और मल्टीपल एंट्री वाला, इसको अनसेरेमोनियसली, that means बिना सोचे समझे बेवजह 2014 में इसको स्क्रैप कर दिया। अब आप देखो कि ये जो flexibility आप दे रहे हो, इसमें आप फोकस भी किस पे करते हो। अच्छा, flexibility भी कौन कौन से कोर्सेज में अवेलेबल है, उसमें भी एक मोनोपोली स्टैब्लिश कर रही है गवर्नमेंट, वो ये जैसे कि स्वयं पोर्टल है उस पर जो कोर्सेज अवेलेबल है, एन पी टी ई एल या वी लैब, ये गवर्नमेंट के कुछ पोर्टल्स हैं, इनके ऊपर कोर्सेज अवेलेबल हैं और इन्हीं कोर्सेज के लिए आप ये क्रेडिट अक्यूमुलेशन का सिस्टम दे रहे हो कि हाँ उन्हीं कोर्सेज को जो पढ़ेगा उन्हीं को क्रेडिट फैसिलिटी मिलेगी और वो अपने हिसाब से पूरा क्रेडिट सिस्टम कवर करके और अपनी डिग्री ले सकेंगे। सवाल ये है, क्या प्राइवेट सेक्टर के जो इंस्टीट्यूशन है वो पढ़ाई नहीं करा सकते अच्छे से? जब आपने यहाँ पर corporate corporatisation of private sector education कर ही रखा है, तो उस केस में क्या गवर्नमेंट पोर्टल को ही आपने अलाउ क्यों किया, प्राइवेट सेक्टर को भी अप्रूवल देना चाहिए था। तो ये जो अक्यूमुलेशन आप कर रहे हो क्रेडिट का, वो फिर बाद में वही चीज़ है कि कुछ यूनिवर्सिटीज़ के हाथ में ही रह जाएगा। फिर वही चीज़ आ जाएगी कि मान लो कि जब एक कोई बंदा फॉरेन यूनिवर्सिटी से अपने कोई कोर्स को कंप्लीट करके आता है और उसको लगता है कि इंडिया में मैं दूसरे सब्जेक्ट्स पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी से जो नाम ले ले, मान लो किसी आईआईटी से या फिर आप मान लो कि आईआईएससी से पढ़ना चाहे, तो वहाँ पर फिर फॉरेन यूनिवर्सिटी के क्रेडिट्स को आप क्यों कंसिडर नहीं कर रहे हो जब आप यूनिवर्सलाइज ही करना चाहते हो। तो, तो सवाल ये आ गया कि इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, इनको भी आपको रिकग्निशन देना चाहिए इस क्रेडिट सिस्टम की अगर बात करें तो। टेक्नोलॉजी की अगर बात करें तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप काम किस पे करोगे, डिजिटल सिस्टम पे काम कर रहे हो, जो कि आप डिजिटल सिस्टम होगा और वो भी डिस्ट्रीब्यूटेड मैनर में, जैसे स्वयं पोर्टल है, वहाँ पर जो भी कंटेंट पड़ा है वो आप भी एक्सेस कर सकते हो, मैं भी एक्सेस कर सकता हूँ। बोले इसी चीज़ को आप कंटिन्यू कर रहे हो। पर सवाल ये है कि जो एकेडमिक ब्यूरोक्रेसी है क्या इस चीज़ को जल्दी से अलाउ करेगी? वो बिल्कुल भी इस चीज़ को अपने, वही बात है ना कि जो ऑलरेडी आपने जो सिस्टम तैयार कर रखे हैं, तीन साल का जो कोर्स है, पाँच साल का जो कोर्स है या चार साल के जो डिग्री कोर्सेज हैं, अगर आप वो ऑलरेडी चला रहे हो और वहाँ पर कुछ इंडिविजुअल जिनको एकेडमिक ब्यूरोक्रेट ब्यूरोक्रेसी बोल रहे हैं, वो लोग जिनकी शिक्षा पद्धति के ऊपर बोली पूरी पकड़ है, क्या वो इस तरीके के पाथ ब्रेकिंग चेंजेस को एक्सेप्ट करेंगे? वो इंप्लीमेंट ही नहीं होने देंगे। तो पहले आप अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को भी करेक्ट करो। फिर बात आ जाती है कि सर्टिफिकेशन के कोर्सेज की बात करें, एक यूनिवर्सिटी से अगर दूसरी यूनिवर्सिटी में चला गया और वहाँ पर देखा गया कि एक बंदा एक यूनिवर्सिटी से कुछ और कर रहा है, दूसरी यूनिवर्सिटी से कुछ और कोर्स कर रहा है और तीसरी से कुछ और, और तीनों से मिलकर के एक डिग्री लेना चाहे तो कितना मुश्किल होगा। That is onerous, इसको करेक्ट करना ज़रूरी है। तो जिस तरीके से बात की जा रही है ना, बोला प्रैक्टिकली बहुत मुश्किलें हैं वहाँ पर।
यहाँ पर जो मल्टीपल एंट्री मल्टीपल एग्जिट है ना, ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बना देगी इशू को। देखो जब स्टूडेंट सेंट्रिक लर्निंग की बात करो तो वहाँ पर देखो बजटरी एलोकेशन की भी ज़रूरत है, पैसा बहुत एलोकेट करना पड़ेगा। बजट तो आप इतना पुअर एलोकेट कर रहे हो, 2014-15 में तो Education के लिए चार पॉइंट एक चार परसेंट आपने जीडीपी का दिया था, दो हज़ार उन्नीस बीस में, दो हज़ार उन्नीस बीस में वो कितना दिया आपने, तीन पॉइंट चार। चलो ठीक है कि दो हज़ार इक्कीस बाईस का जो बजट है उसमें छः परसेंट तक आपने एलोकेट किया है, पर ये एलोकेशन इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। तो एक तो budgetary allocation, number two teacher student ratio जो आज तीस बच्चों के ऊपर एक एक टीचर है, उसको आपको करेक्ट करना होगा, पांच स्टूडेंट्स के ऊपर एक टीचर। हायर Education सिस्टम की हम बात कर रहे हैं अभी ये सारा। इसके अलावा जो कोई भी सिस्टम है आपके, जो ये असेसमेंट का मैनर होगा जिससे कि बच्चा कितना परफॉर्म कर रहा है क्या नहीं, और ट्रांसफ़र करोगे क्रेडिट्स को कि हाँ एक यूनिवर्सिटी से दूसरी में, और डिग्री अवार्ड करोगे, तो भाई जो डिसिमिलैरिटीज़ है ना उसको करेक्ट करने के लिए आपको एक आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, एक पर्टिकुलर डेडिकेटेड पोर्टल, उसके लिए भी काम करना पड़ेगा। इसके अलावा टीचर्स को आपको इस तरीके की स्किल्स देनी होगी कि वो टीचर कम, टीचर तो कम हो, अब उनके मेंटर और एक गाइड बने ज़्यादा, ठीक है। तो ये जो ऑब्जेक्टिव है ना नेशनल Education पॉलिसी का, वो ऑब्जेक्टिव सीधा सा बोला जा रहा है कि ऐसा कैरिकुलम तैयार करना, ऐसे पेडागॉगी सिस्टम तैयार करना, टीचिंग सिस्टम तैयार करना, जिससे कि रोट लर्निंग तो मिनिमाइज हो जाए और होलिस्टिक डेवलपमेंट बच्चों का इक्कीसवीं शताब्दी के हिसाब से हो सके, जिससे कि उनको स्किल अच्छे से अच्छी दी जा सके। तो अगर आप वाकई में सक्सेस चाहते हो ना, तो सारे स्टेक होल्डर, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, यूजीसी हो, वाइस चांसलर्स हो, ठीक है, चाहे फैकल्टी हो, नॉन फैकल्टी स्टाफ हो, सब लोगों को आपको ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा। एक तरफ आप एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट की बात करते हो और दूसरी तरफ आप इसी तरीके के रेगुलेशंस की मिसिंग, जो एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट है जिसके बेसिस पे आप ये क्रेडिट अलॉट करोगे वो है ही, दूसरी तरफ आप इस तरीके के रेगुलेशन अगर मिसिंग है तो वो चीज़ ठीक नहीं होगी। तो प्रपोजल कुछ ऐसा होना चाहिए, Idea तो देखो इनोवेटिव है नो नो डाउट, पर इसको अगर हम वाकई में सक्सेसफुल बनाना है ना तो प्रॉपर रेगुलेशन होने की ज़रूरत है, गाइडेंस होने की ज़रूरत है, फैसिलिटेशन की ज़रूरत है। और इसके लिए आप सीधा यूनिवर्सिटीज़ पे मत थोपो, इसके लिए एक Idea है बड़ा शानदार, that is एक वर्चुअल यूनिवर्सिटी आप क्रिएट कर दो। उस वर्चुअल यूनिवर्सिटीज़ में, यूनिवर्सिटी में डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ को कोलैबोरेशन करवाओ, उनके कोलैबोरेशन के बेसिस के ऊपर आप कोर्सेज अलाउ करो और इसके लिए आप कंटेंट अवेल कराओ, जैसे स्वयं पे है ही, क्यूरसेरा है ही, एडटेक्स है, यूडेमी है, इस तरीके से जो प्राइवेट सेक्टर के इंस्टीट्यूशंस हैं उनको भी आप इन्वॉल्व करो, पोर्टल तैयार करो और फिर वहां पर उस वर्चुअल यूनिवर्सिटी से ये डिग्रीज अलॉट कराओ। तो ये पायलट प्रोजेक्ट आप शुरू करो, फिर उसके बाद में इन यूनिवर्सिटीज़ पे अप्लाई करो। नहीं तो क्या होगा इसी तरीके से कि भाई सपना तो बड़ा अच्छा है, पर सपने को जब इम्प्लीमेंट करने की बात आई तो बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा। ठीक है, तो देखो हायर Education सिस्टम को चेंज करने के लिए हमें एक बार पायलट प्रोजेक्ट पे काम करने की ज़रूरत है, नहीं तो पूरे सिस्टम में अगर अचानक से डिसरप्शन आ गया तो मुश्किलें हो जाएंगी। तो तीनों आर्टिकल बड़े शानदार थे, इसलिए डिटेल में देखे, एक को भी छोड़ने का मन नहीं था। ठीक है, बाकी आर्टिकल्स हैं वो आप खुद से देख लेना। एक तालिबान से रिलेटेड है, एक इन, मतलब डिपार्टमेंटल जो इशू इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से मुद्दा है उससे रिलेटेड है, एक प्रॉपर्टी से संबंधित है कि किसी भी इंडिविजुअल का औचित्य है उसको आप कैसे सिग्निफाई करते हो, वो सारी चीज़ें। पर मेन तीन थे, इनको तीन को हमने डिटेल में देख लिया। तो इस Discussion में इतना ही है। Thank you very much.